नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहित चाणक और आप देख रहे हैं माय फंडामेंटल। तो दोस्तों आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है और आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं 3i infotech limited के बारे में। तो दोस्तों इसके Quarterly नतीजे आ चुके हैं और जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में बोला था कि मैं 3i infotech का वीडियो बनाऊंगा और आपको बताऊंगा कि आने वाले समय में ये स्टॉक अपने बेस वैल्यू यानी कि 1.2 पे जाएगा या फिर यहाँ से आपको डबल रिटर्न्स कमा के देगा। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है अगर आप इस स्टॉक को होल्ड कर रहे हो। और मैंने आपको बोला था कि 28 को आप बाइंग करें, आज पूरे दिन आपको पूरी अपॉर्चुनिटी मिली है इस स्टॉक में एंटर होने की। आप डेफिनेटली डाउट में ज़रूर होंगे क्योंकि आज इसके results जो हैं वो दोस्तों मार्केट आवर्स के बाद आए हैं, तो आपने हो सकता है कि ना लिया हो। तो अगर आपने नहीं भी लिया हो और आप लेने की सोच रहे हैं तो इसके Quarterly नतीजों का आपको पता ज़रूर होना चाहिए। तो दोस्तों रिजल्ट दिखाने से पहले मैं आपको एक लाइन पढ़ाना चाहता हूं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हो सकता है आप सीधा पीडीएफ खोल के चार्ट पे जाएं, इसलिए आप इसका पीडीएफ अगर बीएसई की वेबसाइट से डाउनलोड करें तो इसका पूरा कंटेंट जो है वो पढ़ने की कोशिश करें, क्योंकि आप एक पेनी स्टॉक में पैसा लगा रहे हैं तो डीप रिसर्च करना बहुत ही ज़रूरी है। जैसा कि मैंने कहा था कि मैं तभी आपको सजेशन दूंगा कि जब आप इस स्टॉक के Quarterly नतीजे देखेंगे। हालांकि मैंने उसमें बोल दिया था कि ये 5 से नीचे नहीं जाएगा, बट इसके Quarterly नतीजे देखना बहुत ही ज़रूरी था। तो ये इंपॉर्टेंट लाइन है जो मैंने यहाँ पे नोटिस की है। We draw attention to note number 5 of the consolidated financial results which relates to differences in the in balances of the subsidiary 3i Infotech Saudi Arabia LLC amounting to INR 422 lakhs due to certain transaction not being considered for consolidation purpose which the management is in the process of reconciliation। तो दोस्तों ये डाटा आप देख सकते हैं, इसका आपको हो सकता है आने वाले समय में पता चले, बट एक बात का आप ध्यान रखिएगा, इस लाइन को आप ध्यान से पढ़िएगा और इसको नोटिस ज़रूर करिएगा और हो सके तो पूरा, अ, पीडीएफ पढ़ने की कोशिश करें, क्योंकि आप पेनी स्टॉक में पैसा लगा रहे हैं तो आप डीप रिसर्च नहीं करेंगे तो हो सकता है आपको लॉस हो जाए। हालांकि मैं कोशिश करूंगा कि कोई लाइन स्किप ना करूं। तो दोस्तों कंपनी की जो रीच है वो वर्ल्ड वाइड है और इसमें कोई दो राय नहीं है। तो मैं बात करता हूं इसके कंसोलिडेशन रिजल्ट की। कंसोलिडेटेड रिजल्ट जो है वो हम यहाँ पे पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको इसके कंसोलिडेटेड रिजल्ट पढ़ाता हूँ जो यहाँ पे आए हैं। तो यहाँ पे इसके कंसोलिडेटेड रिजल्ट आप देख सकते हैं। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस की अगर मैं बात करूं तो आप इसका कंपैरिजन करके देख सकते हैं। अगर मैं पिछले साल पिछले क्वार्टर की बात करूं तो 28,734 था और ये डाटा लैक्स में है, तो ये मत डाउट करिएगा कि ये अर्निंग्स करोड़ में है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर मैं इस बात करूं इस क्वार्टर की तो यहाँ पे आपको डेफिनेटली कम दिखाई दे रही हैं, बट आपको ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। पिछले क्वार्टर के कंपेरिजन में ये कंपनी अच्छी कर रही है, आप यहाँ पे देख सकते हैं 25,080 लाख है। अगर आप दोस्तों देखते हैं इसका ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो रेवेन्यू जो है वो दोस्तों आपको कम होता हुआ दिख रहा है।
86,361 था और अगर मैं बात करूं दोस्तों अभी की तो 76,384 है। तो यहाँ पे आपको फॉल डेफिनेटली दिखाई दे रहा है, ये एक डेफिनेटली आपको चिंता का विषय ज़रूर लग रहा होगा। उसके बाद टोटल इनकम की बात करूं तो सेम है, टोटल इनकम भी आपको कम होती हुई दिख रही है पिछले साल पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में। और अगर मैं बात करूं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, दोनों जगह आपको इनकम जो है वो कम होती हुई दिख रही है। एक्सपेंसेस की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों कंपैरिजन में अगर आप देखते हैं तो आपको कमी दिखेगी, बट वहाँ पे आपकी जो टोटल इनकम थी वो भी कम थी, ज़्यादा थी, तो इसलिए अंतर तो आपको डेफिनेटली देखने को milega. अगर आप 2019 की बात करें तो उनकी जो रेवेन्यू था वो ज़्यादा था, तो इसलिए एक्सपेंसेस भी डेफिनेटली बढ़ते हैं, बट अगर आप अभी देखेंगे तो एक्सपेंसेस ठीक हैं। दोस्तों अगर मैं बात करूं प्रॉफिट लॉस बिफोर टैक्स तो आप यहां पे देख सकते हैं 26,680 है और अगर मैं बात करूं पिछले क्वार्टर की तो ये काफ़ी ज़्यादा रिकवरी वहां से दिखा रहा है, बट अगर पिछले साल पिछले क्वार्टर की बात करूं तो 3,116 यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो आपको फॉल यहाँ पे दिखाई दे रहा है। बट अगर मैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात करूँ तो यहाँ पे आपको जंप दिखाई दे रहा है, 5416 लाख था और यहाँ पे बढ़ के अभी हो गया है 5780 लाख। उसके बाद अगर मैं बात करूँ profit loss for the period तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में डेफिनेटली आपको अच्छा मूव दिख रहा है, बट अगर पिछले साल पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में देखते हैं तो आपको जो रिजल्ट हैं वो दोस्तों थोड़े ठंडे दिखाई दे रहे हैं। 2720 लाख था और यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं कम होके हो गया है 2187। हालांकि आपको ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर आप देखते हैं तो आपको अच्छी खासी बढ़त यहाँ पे दिखाई दे रही है और अच्छी चीज़ यहाँ पे हमें दिखाई दे रही है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ दोस्तों ईपीएस की तो ईपीएस भी आप यहाँ पे देख सकते हैं 0.14 है और पिछले साल पिछले क्वार्टर में 0.17 था, वहाँ से आपको फॉल दिखाई दे रहा है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे आपको बढ़त दिखाई दे रही है। तो दोस्तों इसके रेवेन्यू की भी हम ज़रूर बात करेंगे, रेवेन्यू का भी हमारा देखना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे अगर आप रेवेन्यू देखते हैं तो आपको जो मेन इनकी इनकम दिखती है वो दिखती है IT solutions थे। तो IT solution में आप देख सकते हैं पिछले साल पिछले क्वार्टर में 27,260 था और अभी ये कम होके हो गया है 25,900। तो अगर आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखते हैं वो भी आपको यहाँ पे कमी दिखाई दे रही है। तो ये डेफिनेटली आपको जो रिजल्ट देख रहे होंगे वो फ्लैट दिख रहे होंगे, बट एक पेनी स्टॉक के लिए इस तरह का कॉन्टीन्यूसली कोई चीज़ रखना वो बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है और हो सकता है कंपनी आने वाले समय में बेटर कर सकती है। बट हाँ, एक थ्रेट आपको ज़रूर लग रहा होगा, वो थ्रेट है इसका दोस्तों एक साल का चार्ट। ये थ्रेट आपको डेफिनेटली लग रहा होगा, ये जहाँ पे ये इस स्टॉक ने रैली शुरू की थी और यहाँ से क्या शानदार भागा है ये।
आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये स्टॉक हमने 1.5 पे सजेस्ट किया था और हमारे मेंबर्स ने इसमें 600% की रैली राइड की है, जो शानदार रैली है। हालांकि वहां से ये स्टॉक अभी काफ़ी ज़्यादा पिट चुका है, बट एक चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब आप किसी स्टॉक में मल्टी बैगर रिटर्न्स की आशा रखते हैं तो उसमें आपको रिस्क भी लेना पड़ता है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों इस स्टॉक की, तो ये कंपनी काफ़ी अच्छा कर रही है, बट अगर आप इसका मैक्स चार्ट देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि इस कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा रुलाया है। वेल्थ डिस्ट्रॉयर है ये कंपनी। एक समय में डेढ़ सौ के पार ये स्टॉक मिलता था 2007 में, और वहाँ से क्या धड़ल्ले से इसकी बैंड बजी है और बैंड बजती ही रही है। अगर अभी छोड़ दें आप तो इसके अलावा इसने कुछ भी कमा के नहीं दिया है। 2018 में लास्ट ये नौ रुपये के आसपास गया था, उसके बाद ये स्टॉक पिटा ही है। क्या इस तरह का मूव है, क्या ये पंप एंड डंप का केस है? तो दोस्तों यहाँ तक मैं बोलूँ कि ये पंप और डंप का केस बिल्कुल भी मुझे नहीं लगता है। पंप एंड डंप का अगर केस होता तो ये कंपनी लॉस में होती। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे आप आरकॉम ले सकते हैं, जैन इरिगेशन ले सकते हैं, इवन आप दोस्तों आप वो स्टॉक देख सकते हैं, let's say jet Airways देख सकते हैं, कंपनी बंद है फिर भी आप देख सकते हैं स्पाइस जेट से ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो ये चीज़ें होती हैं पंप एंड डंप की। अगर आप इसकी सेल्स ग्रोथ देखेंगे, अगर आप इसका प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे तो आपको अच्छी खासी मूवमेंट दिखेगी। डेफिनेटली अगला क्वार्टर जो है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। ये क्वार्टर भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने जिस हिसाब से सोचा था उस हिसाब से रिजल्ट नहीं आए हैं, बट रिजल्ट जो है वो काफ़ी अच्छे आए हैं। और मैं आपको बोलूँगा कि यहाँ पर आप रिस्क ज़रूर ले सकते हैं। और रिस्क कितना ले सकते हैं अपने कैपिटल के हिसाब से। अगर आपका कैपिटल 50 लाख है तो मैं आपको बोलूँगा कि आप दोस्तों इस स्टॉक में बीस हज़ार से ज़्यादा ना लगाएं। और अगर आपका कैपिटल एक लाख है तो मैं आपको पाँच हज़ार से ज़्यादा बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगा। और अगर आपका दस लाख कैपिटल है तो आप दोस्तों अपना प्राइस एडजस्ट कर सकते हैं फाइव टू मैक्सिमम टेन थाउजेंड के बीच बीच या उसके आसपास आप लगा सकते हैं, तो ये आपके लिए बेटर रहेगा। और अभी बात करते हैं जो मैंने स्टार्टिंग में बात की थी कि यहाँ से ये स्टॉक 1.2 पे जाएगा या फिर यहाँ से हमें डबल डिजिट ग्रो देगा या फिर हमें यहाँ पे मल्टीबैगर रिटर्न्स कमा के देगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ से ये स्टॉक मैक्सिमम टू मैक्सिमम 4.5 तक गिर सकता है। और यहाँ से अगर मैं रैली की बात करूँ तो रैली के पूरे पूरे चांसेस हैं। रैली की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे स्टॉक कंसोलिडेशन दिखा सकता है। कल मार्केट इस पे कैसा रिएक्ट करता है ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट डेट है, तो ये इस बात का भी हमें पूरा पूरा ध्यान रखना है। और दूसरा फिर हम पूरा पूरा जो है वो अंदाज़ा लगा दें। अगर अगर आप मेरे को पूछें यहाँ से ये डबल होगा तो मुझे लगता है कि यहाँ पे अगर कंसोलिडेशन दिखाता है तो वो हमारे लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। और यहाँ से ये स्टॉक पूरा पूरा रैली दिखा सकता है। और अगर आप इसमें स्टॉप लॉस सजेस्ट करते हैं तो आप यहाँ पे 50% का स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं, क्योंकि एक पेनी स्टॉक है तो 50% जो लॉस है वो झेलना तो बनता ही है बॉस। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।